हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम सूजी के बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बिल्कुल परफेक्ट गुलाब जामुन कैसे बनाते हैं वो बताएंगे। और दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना, इसके बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं तो पूरा वीडियो अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बनाने के लिए लिया है सूजी। तो दोस्तों सूजी मैंने मोटी वाली ली है और यहाँ पे मैंने लिया है जार। तो मोटी वाली सूजी आप कभी भी नहीं लेनी है आपको गुलाब जामुन के लिए। तो मैंने पीस करके इसको बारीक फॉर्म में कर लिया है। तो जब भी आप गुलाब जामुन बनाएं तो बिल्कुल बारीक वाली सूजी ही लेना है आपको। तो मैंने पीस करके बारीक वाली बना ली है। यहाँ पे मैंने लिया है बाउल। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बाउल बाउल लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक चमचा इसमें मिल्क पाउडर डाल दिया है, जो एक जो आप डेढ़ सौ ग्राम या सौ ग्राम बोल सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दूध। तो दूध को और इसको हम अच्छे से मिक्स कर, जैसे मिक्स करते हैं ना वैसे ही हमें मिक्स करना है। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से इसको मिक्स भी कर लिया है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब इसको हम फूलने के लिए रख देते हैं, थोड़ा सा ऊपर से दूध और डाल के, क्योंकि मैंने इसके अंदर सूजी का यूज़ किया है। सूजी अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएगी और ये फूल भी जाएगी। तो डो को मैंने इस तरीके से इसमें अच्छे से दूध को मिक्स करके और इस तरीके से बना लिया है, ताकि सूजी फूलने के बाद में वैसे ही ये डबल हो जाएगी और ये अच्छे से सूख जाएगी, जैसे सूखी लगेगी बिल्कुल भी, जो आपका बैटर है ना पतला नहीं लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बैटर को रख दिया है दस मिनट के लिए। यहाँ पे मैंने लिए बगुनी चाय चाशनी तैयार करने के लिए। तो अब इसमें डालेंगे हम तीन सौ ग्राम चीनी, ताकि चाशनी हमें थोड़ी सी ज़्यादा ही बनानी है, ताकि जो हमारे गुलाब जामुन बने वो अच्छे से डिप हो जाएं। तो यहाँ पे मैंने डबल मात्रा का पानी डाला है और अब इसकी हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी हमें बिल्कुल एक तार की ही तैयार करनी है गुलाब जामुन के लिए। और दोस्तों मैं जो ट्रिक्स बता रही हूँ गुलाब जामुन बनाने की, इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपके कभी नहीं तो फटेंगे और उनके अंदर बिल्कुल परफेक्ट चाशनी ही अंदर जाएगी। तो आपको कोई भी समस्या नहीं आने वाली है इस तरीके से बना लेंगे तो, क्योंकि सबसे मेन दोस्तों उसमें सूजी को पीसना होता है, क्योंकि मोटी सूजी जब आप लेंगे ना तो वो तेल में डालते ही फट जाते हैं। तो इसलिए आपको जब भी गुलाब जामुन तैयार करें तो सूजी को पीस करके ही लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चीनी को अच्छे से मेल्ट भी कर लिया है और चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो चाशनी हमारी बन करके तैयार होने लगी है, देख सकते हैं चाशनी में उकाल भी आ चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चाशनी तैयार है। डो को रखे हुए दस मिनट हो चुकी है। तो दस मिनट के बाद में मैंने डो को चेक कर लिया है।
तो देख सकते हैं बिल्कुल फूल चुका है और ये बिल्कुल सॉफ्ट भी हो चुकी है। जो मेरी सूजी थी वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, क्योंकि दोस्तों आपको जब भी गुलाब जामुन तैयार करें तो सूजी को 10 मिनट के लिए इस तरीके से रेस्ट के लिए छोड़ देना है, ताकि ये बिल्कुल अच्छे से अंदर से सॉफ्ट हो जाती है और ये फूल भी जाती है। तो थोड़ा सा दूध देख सकते हैं मैंने और लिया है, क्योंकि इसमें सूजी है ना तो इसमें बहुत ज़्यादा दूध की मात्रा लगती है। तो इस तरीके से अब हाथों की मदद से इस तरीके से हम मसल मसल कर इसको और भी ज़्यादा सॉफ्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा डो था वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर लिया है, बिल्कुल आ बिल्कुल जैसे चुटकी में आता है ना उतना ही लिया है। तो उसको डालने के बाद में भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे एक चम्मच हम घी ले रहे हैं, तो घी हाथों पे पहले तो लगा लेंगे ताकि जो हमारा डो है वो बिल्कुल भी नहीं चिपके। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो हमारा गुलाब जामुन के लिए डो तैयार होने वाला है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं डो हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो मैंने इसको अच्छे से मसल मसल करके अच्छे से सॉफ्ट बना लिया है। आपको गुलाब जामुन के डो को जितना सॉफ्ट रखेंगे, जितना मसलेंगे, उतना ही आपके गुलाब जामुन अंदर से सॉफ्ट तैयार होंगे, बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो आपको ये काम ज़रूर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा गुलाब जामुन का डो था वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और ये परफेक्ट तरीके से बिल्कुल चिकना हो चुका है। सूजी का इसमें पता भी नहीं चल रहा है कि मैंने इसके अंदर सूजी का भी ऐड किया है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फूलने के बाद में सूजी अच्छे से मिक्स हो जाती है और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। तो ये डो हमारा गुलाब जामुन के लिए बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो यहाँ पे मैंने दूसरी वाली प्लेट ले ली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम छोटी छोटी लोइयाँ गुलाब जामुन की तोड़ लेंगे इस तरीके से, और सभी को हम छोटी छोटी लोइयाँ जितनी एक साथ में बन सकती हैं उतनी हम बना लेंगे। तो मैंने ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं लिया है गुलाब जामुन का, तो हम मीडियम साइज़ के ही बना रहे हैं गुलाब जामुन। तो दोस्तों अब इसको हम गोल कर लेते हैं और इसमें एक भी स्क्रैच नहीं होनी चाहिए। देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट तरीके से गोल है, इसमें बिल्कुल भी स्क्रैच नहीं है। और यह जो डो है हमारा वो भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो देख सकते हैं सबको हम इस तरीके से छोटी छोटी लोइयां तैयार कर लेते हैं हाथों, दोनों हाथों की मदद से। तो यहाँ पे आपका डो बिल्कुल भी टाइट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए जो आपका डो है। तो इसी टाइप का डो होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं तो डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो यहाँ पे मैंने तेल पहले से ही कढ़ाई में गरम करने के लिए रख दिया था, तो तेल गरम है। तो गरम तेल के अंदर मैं एक डाल करके देख ली हूँ, तो ये अच्छे से सिक रहा है। देख सकते हैं ये गरम है तेल। अगर आपका ज़्यादा तेल गरम है तो आप उसको बंद भी कर सकते हैं या बिल्कुल कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बिल्कुल भी नहीं फटा है और ये बहुत ही परफेक्ट तरीके से सिकने लगा है।
तो इस टाइम में थोड़ा सा जो तेल का टेम्परेचर है ना थोड़ा ज़्यादा है, तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। और अब हम धीरे धीरे इसमें सभी गुलाब जामुन डाल देते हैं इस तरीके से। तो एक साथ में आपके जितने गुलाब जामुन आ सकते हैं उतने आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैंने गैस का फ्लेम बंद कर रखा है क्योंकि तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म था तो ये ऊपर से तो सिक जाते हैं पर अंदर से ये कच्चे रह जाते हैं, तो इसलिए गैस का फ्लेम ज़्यादा नहीं रखना है। और यहाँ पे देख सकते हैं चमचे की हेल्प से हम अच्छे से इसको मिक्स भी कर रहे हैं, तो ये कलर भी थोड़ा थोड़ा इसका चेंज होने लगा है। तो अब हम गैस को भी मैंने ऑन कर दिया। तो गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल कम रखना है, ज़्यादा तो बिल्कुल भी नहीं रखना है, ताकि गुलाब जामुन के अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सिकाई हो सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से गुलाब जामुन की अच्छे से सिकाई हो रही है। तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे कि जो हमारे सूजी के गुलाब जामुन थे ना वो बिल्कुल भी नहीं फटे हैं और इनका जो कलर है ना वो बिल्कुल अच्छे से चेंज हो चुका है। बिल्कुल जैसे गुलाब जामुन बनते हैं उस तरीके का बिल्कुल चेंज हो चुका है इसका कलर और ये बहुत ही प्यारे से दिख रहे हैं। देख सकते हैं बिल्कुल भी एक भी स्क्रैच नहीं आई है गुलाब जामुन के अंदर। तो अब हम सभी को निकाल लेते हैं इस तरीके से, एक साथ में हम सभी को निकालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी गुलाब जामुन मैंने निकाल लिया है और यहाँ पे मैंने ली है चाशनी। तो दोस्तों चाशनी के अंदर अब हम इसमें इसको डाल देते हैं। तो आपको जब भी चाशनी बनाए तो इसी टाइप का आपको बैटर लेना है, जो डोले जो भी आप बर्तन ले तो इस टाइप का बर्तन लेना है ताकि अच्छे से इसमें डिप हो सके गुलाब जामुन। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे गुलाब जामुन बनके तैयार हो चुके हैं और आपको दिख रहे होंगे कि बहुत ही ज़्यादा स्पंजी भी बने हैं ये गुलाब जामुन। देख सकते हैं ये बिल्कुल फूट चुके हैं और इनके अंदर बहुत ही परफेक्ट तरीके से चाशनी गई है। तो ये हमारे देख सकते हैं दोस्तों सूजी के परफेक्ट गुलाब जामुन हैं। तो इनके अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से चाशनी भी जा चुकी है। अगर जो दोस्तों मैं तरीका बता रही हूँ गुलाब जामुन बनाने का, आप उसी तरीके से अपनाएंगे गुलाब जामुन बनाएंगे ना तो आपके गुलाब जामुन बिल्कुल परफेक्ट तो बनेंगे ही, बट बिल्कुल भी जैसे आपको या तो सेकने में दिक्कत होती है या चाशनी में दिक्कत होती है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। इस तरीके से जो मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो, तो आप सूजी के ही बहुत ही परफेक्ट तरीके से गुलाब जामुन तैयार कर सकते हैं घर में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.